Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे सेफपोडोक्सिम एंटीबायोटिक मेडिसिन के बारे में और साथ ही जानेंगे कि ये मेडिकेशन का बेसिक यूज़ वगैरह क्या है और उसकी फार्माकोलॉजिकल स्टडी करेंगे और जानेंगे कि ये मेडिकेशंस के DOSE वगैरह क्या होते हैं, साइड इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं, कौन से कॉन्ट्रा इंडिकेशंस है और कौन से वार्निंग एंड प्रिकॉशंस रखने पड़ते हैं कि जब ये आप सेफपोडोक्सिम एंटीबायोटिक मेडिकेशन यूज़ करते हैं। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being 2 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस कर सकते हैं STUDY MATERIAL को TEST SERIES, VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले बेसिक कॉन्सेप्ट समझिए सेफपोडोक्सिम एंटीबायोटिक मेडिकेशन के बारे में। तो सेफपोडोक्सिम जो है वो एंटीबायोटिक है और ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम कहते हैं सेफालोस्पोरिन। तो जो हमने एंटीबायोटिक सीरीज़ के अंदर आपको सेफालोस्पोरिन्स के बारे में डिटेल में समझाया था, तो उसके अंदर जो थर्ड जनरेशन सेफालोस्पोरिन जो है उसमें ये मेडिकेशन है सेफपोडोक्सिम और ये एंटीबायोटिक मेडिकेशन है और सेफालोस्पोरिन क्लास का ये थर्ड जनरेशन एंटीबायोटिक मेडिसिन उसे हम कहेंगे। और ये क्या करेगा, फाइट बैक करता है बैक्टीरिया के सामने और उनको किल करके अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देता है, जिसके कारण ये बहुत सारे जो बैक्टीरियाज होते हैं उनके कारण होने वाले इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। और यहाँ पे आप देखो तो उसके टैबलेट डोजेस फॉर्म भी अवेलेबल है और साथ ही उसका ओरल सस्पेंशन जो है वो मार्केट के अंदर अवेलेबल है एज अ ड्राई सिरप। तो ये था basic introduction about the medication. अब समझते हैं उसकी वर्किंग एंड मैकेनिज्म की किस तरह से ये सेफपोडोक्सिम जो है वो काम करता है। तो सेफपोडोक्सिम जो हम देखें तो वो क्या करता है कि जो बैक्टीरिया की पेप्टिडोग्लाइकेन की बनी हुई जो सेल वॉल होती है उसका सिंथेसिस जो है वो इनहिबिट करता है। कि नॉर्मली क्या होता है कि किसी भी बैक्टीरिया होते हैं तो बैक्टीरिया के आसपास उनकी सेल वॉल होती है। ये देखो यहाँ पे लिखा है कि कोई भी बैक्टीरिया है तो उसके आसपास सबसे पहले उसकी होती है सेल वॉल, फिर जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी होता है उसके आसपास। तो आउटर मेम्ब्रेन्स की जो बात करें तो वहाँ पे सेल वॉल और प्लाज्मा मेम्ब्रेन होते हैं। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो हमें पता है कि ये लिपिड का बना हुआ होता है कि जो बायलेयर होता है लिपिड का, बट जो सेल वॉल है वो बनी होती है ये पेप्टिडोग्लाइकेन की, कि ये ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया आप देख रहे हैं और ये ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के दोनों की जो सेल वॉल है वो ये पेप्टिडोग्लाइकेन की बनी हुई होती है। तो जब आप ये सेफपोडोक्सिम प्रोक्सेटिल एंटीबायोटिक मेडिकेशन किसी पर्सन को देते हैं तो ये मेडिसिन आपकी बॉडी के अंदर जाने के बाद क्या करेगा, जो भी बैक्टीरिया है उसके ये जो पेप्टिडोग्लाइकेन का सिंथेसिस हो रहा है बैक्टीरिया का सेल वॉल सिंथेसिस के लिए, तो वो प्रोडक्शन को ही इनहिबिट कर देगा। तो समझो कि जब ये पेप्टिडोग्लाइकेन ही नहीं बनेगा तो बैक्टीरिया की सेल वॉल जो है वो नहीं बन पाएगी। तो क्या होगा कि कंप्लीटली ये पेप्टिडोग्लाइकॉन जो है उसका सिंथेसिस इनहिबिट हो जाएगा। पेप्टिडोग्लाइकॉन नहीं होगा तो ये सेल वॉल का भी सिंथेसिस नहीं होगा। और जब किसी भी बैक्टीरिया के आउटर मेम्ब्रेन में सेल वॉल नहीं होती तो वो बैक्टीरिया आगे जाके जो है वो किल हो जाते हैं, मतलब कि उनकी डेथ हो जाती है। और ये जो हम देखें तो ग्राम पॉजिटिव एंड नेगेटिव दोनों बैक्टीरिया के लिए इफेक्टिव है। सो, इस तरह से सेफपोडोक्सिम जो मेडिकेशन है, सेफालोस्पोरिन एंटीबायोटिक, क्या करती है, किल करती है बैक्टीरिया को, which cause the infection in the body. कि जो इन्फेक्शन के लिए जो रिस्पॉन्सिबल जो बैक्टीरिया है उनको ही कल कर, किल कर देगा, जिसके कारण जो इन्फेक्शन की जो सीवियरिटी थी वो धीरे धीरे कम हो जाती है और कंप्लीटली वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन ये मेडिकेशन का जो पूरा कोर्स करने के बाद क्योर हो जाता है। तो उसके डोजेस फॉर्म समझे तो सेफपोडोक्सिम के 200 मिलीग्राम्स के टैबलेट भी अवेलेबल है मार्केट के अंदर। फिर उसका ओरल सस्पेंशन आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एलोसेफ 100 करके उसका ब्रांड है। फिर ये एक्सॉन ओ 200 करके की जो कैडिला फार्मास्यूटिकल उसका मैन्युफैक्चरिंग करती है। फिर आप नोटिस करना आर एक्स लिखा हुआ है, मतलब कि ये प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है। फिर उसके 100 मिलीग्राम के भी टैबलेट अवेलेबल है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। फिर सेफपोडोक्सिम प्रोक्सेटिल के पोटेशियम क्लेवुलेनेट के साथ भी उसके कॉम्बिनेशन के अंदर रहता है कि सेफपोडोक्सिम रहता है 200 मिलीग्राम और जो पोटेशियम क्लेवुलेनेट की जो हम बात करते हैं वो रहता है 120 मिलीग्राम ये कॉम्बिनेशन के अंदर। फिर उसका ओरल सस्पेंशन भी अवेलेबल होता है कि जो छोटे बच्चों के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं, कि जो पीडियाट्रिक यूज़ के लिए भी होता है और एडल्ट भी ये सस्पेंशन यूज़ कर सकते हैं कि अगर वो टैबलेट खाने में असफल है तो। तो इस तरह से ये आप देखें उसके अलग अलग डोजेस फॉर्म। फिर यूज़ विथ प्रिस्क्रिप्शन ओनली, ऐसा क्योंकि आप देखो कि आप जानते हैं कि कुछ दवाइयों के ऊपर लाल लकीर होती है, कि लाल लकीर मतलब कि जो ये मेडिकेशंस प्रिस्क्रिप्शन बेस है, एंटीबायोटिक मेडिकेशंस कहे जाते हैं और ये प्रॉपर आपके डॉक्टर या फिर हेल्थ केयर प्रोवाइडर के सलाह सूचन के अनुसार ही यूज़ करने चाहिए। तो आप सेफपोडोक्सिम के अंदर देखोगे तो समझो कि उसका ये पीडियाट्रिक सस्पेंशन है तो उसके ऊपर भी आप लाल लकीर देख सकते हैं, आर एक्स लिखा हुआ देख सकते हैं। फिर ये वाला जो टैबलेट देखो उसके ऊपर भी ये लाल लकीर है और ये वाला जो कॉम्बिनेशन में उसके ऊपर भी लाल लकीर यहाँ पे दी हुई है। लाल लकीर मतलब कि जो रेड लाइन हम बात करते हैं, तो red line that means prescription based medication, proper जो एडवाइस के अकॉर्डिंग टू आप उसको यूज़ कर सकते हैं। अब जानते हैं उसके बेसिक यूज़ के कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस के अंदर ये मेडिकेशन को प्रिस्क्राइब की जाती है। तो सबसे पहले use to treat the certain infections cause by the bacteria, कि बैक्टीरिया के कारण होने वाले बहुत सारे ऐसे इन्फेक्शन जैसे कि गोनोरिया की जो एक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज है कि जिसको हम एसटीडी भी कहते हैं, कि सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज, उसके इलाज में भी ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब किया जाता है। इन्फेक्शन ऑफ द ईयर, कि जब आपको ईयर इन्फेक्शन होता है तो उसके इलाज के अंदर भी ये मेडिकेशन दी जाती है। थ्रॉट इन्फेक्शन जब होता है कि आपके ओरल कैविटी के अंदर ये जो थ्रोट का पोर्शन के जो टॉन्सिल्स होते हैं वहाँ पे टॉन्सिलाइटिस वगैरह की कंडीशंस हुई है, थ्रॉट इन्फेक्शन है, तो भी ये मेडिकेशन काफ़ी असरदार साबित होता है। फिर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन, और उसमें भी स्पेशली जो आपका अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक होता है कि जो वहाँ पे नज़ल कैविटी है, फेरिंग्स, लैरिंग्स का पोर्शन आता है, तो जो थ्रॉट तक का जो पोर्शन हम कहते हैं रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर भी, तो उसके भी इलाज में ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। जैसे कि ब्रोंकाइटिस आपको हुआ है, साइनसिस हुए हैं, फिर यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन में भी ये मेडिकेशन असरदार साबित होती है। फिर कुछ स्किन इन्फेक्शंस के अंदर भी एज ए एंटीबायोटिक ये मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो ये था उसका यूजेस। अब जानते हैं उसके टैबलेट के DOSE वगैरह। तो कुछ टैबलेट्स 100 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में भी होते हैं, कुछ मेडिकेशंस जो है वो 200 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। तो आपको किस तरह से यूज़ करना है, तो यूजुअली लोअर DOSE से कई बार उसकी ट्रीटमेंट जो है वो स्टार्ट होती है, because जो कई बार हायर DOSE से रेजिस्टेंस डेवलप हो जाता है बॉडी के अंदर कि मेडिकेशन लेने के बाद भी उसकी असर नहीं होती, और वो खासकर ये एंटीबायोटिक्स के अंदर ज़्यादा होता है। तो रेजिस्टेंस ना हो इसलिए आप लोअर DOSE से भी उसकी ट्रीटमेंट स्टार्ट कर सकते हैं कि 100 मिलीग्राम 2 टाइम्स अ डे ले सकते हैं 7 दिन तक, कि एक समझो कि आप मॉर्निंग में लेते हैं टैबलेट, एक नाइट में ले सकते हैं। और समझो कि 100 मिलीग्राम के टैबलेट्स अवेलेबल नहीं है तो मैक्सिमम DOSE जो होता है उसका 200 मिलीग्राम वो भी आप यूज़ कर सकते हैं एवरी 12 आवर्स फॉर 14 डेज़, कि 14 दिन तक मैक्सिमम उसका आप जो है वो ले सकते हैं मेडिकेशंस को। फिर बात करें उसके सस्पेंशन की, तो सस्पेंशन जो है हमें पता है कि पीडियाट्रिक यूज़ के लिए ज़्यादा है, छोटे बच्चों के लिए भी उसको आप यूज़ कर सकते हैं। तो उसका जो DOSE इस तरह से बनता है कि जो समझे कि ओटाइटिस मीडिया है, मतलब कि ईयर इन्फेक्शन है, कि छोटे बच्चों में भी ईयर इन्फेक्शन है या फिर एडल्ट के अंदर भी है, तो उसका DOSE इस तरह से रहता है कि 5 मिलीग्राम पर केजी।
तो समझ लो कि किसी पर्सन का वेट जो है वो दस दस किलोग्राम जितना है, तो उसके लिए जो DOSE रहेगा कि फाइव इंटू टेन मतलब कि पचास मिलीग्राम जितना उसका DOSE रहेगा। उसी तरह से समझो किसी पर्सन का जो वेट है वो है थर्टी किलोग्राम, कि किसी बच्चे के लिए आप यूज़ कर रहे हैं तीस किलोग्राम उसका वेट है, तो एक किलोग्राम वजन हो तो फाइव मिलीग्राम दे सकते हैं, तो थर्टी के लिए कितना, तो थर्टी इंटू फाइव हो जाएगा, तो उसके लिए हो जाएगा DOSE 150 मिलीग्राम जितना। और मैक्सिमम जो है वो 200 मिलीग्राम आप कर सकेंगे, उससे ज़्यादा नहीं करना है करने का। चाहे समझे कि वेट उसका 50 किलोग्राम है तो 50 into five is equal to two fifty M G हो जाएगा, बट टू फिफ्टी लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको मैक्सिमम 200 मिलीग्राम जितना ही DOSE देना है। ये 5 मिलीग्राम के जी स्पेशली बच्चों के लिए है कि समझे कि किसी बच्चे का वेट सिर्फ 5 किलोग्राम का ही है तो 5 किलोग्राम समझो कि उसका वेट है तो आप उसको 25 मिलीग्राम जितना है ये मेडिकेशन दे सकते हैं। तो इस तरह से ये DOSE उसके लिए कैलकुलेट हो जाता है। फिर समझो कि फेरिंगाइटिस जैसा है, टॉन्सिलाइटिस हुआ है छोटे बच्चों के अंदर, कि ये मेडिकेशन जो है वो टू मंथ से लेकर दो मंथ से लेकर ट्वेल्व ईयर्स तक के जो चिल्ड्रंस होते हैं उनको जो है आप दे सकते हैं। दो महीने से कम एज है तो उनके लिए ये मेडिकेशन नहीं है। तो दो महीने से लेकर बारह साल के जो चिल्ड्रंस है उसके लिए आप जो इस तरह से DOSE कैलकुलेट कर सकते हैं कि फाइव एम जी पर के जी और ज़्यादा से ज़्यादा hundred milligram every twelve hours for five to ten days for pharyngitis, tonsillitis. उसी तरह से साइनसाइटिस जैसी कंडीशन है तो ऐसे कंडीशन में भी सेम DOSE रहेगा फाइव एम जी पर के जी और वो आप दस दिन तक उसको ले सकते हैं। So for other condition usually five M G per K G ये खास रहेगा, फिक्स ही रहेगा कि किसी भी कंडीशन में फाइव एम जी पर के जी तो कॉमन ही है, वो आपको खास ध्यान रखना है। बट जो फेरिंगाइटिस के अंदर पाँच से दस दिन तक ही इनफ रहेगा। एक्यूट ओटाइटिस मतलब मतलब कि ईयर इन्फेक्शन के अंदर जो आप पाँच दिन में ही वो क्योर हो जाएगा। और साइनसाइटिस है तो आपको दस दिन तक ये खानी पड़ेगी। और दूसरे जो माइनर इन्फेक्शन है बैक्टीरियल तो पाँच दिन में ही जो वो इन्फेक्शन क्योर हो जाएगा। And don't use for children below the two month. तो ये मैंने ऑलरेडी आपको समझा दिया कि दो महीने से कम एज है बच्चे की तो उसको ना दें। तो इस तरह से आप पीडियाट्रिक यूज़ कर सकते हैं सस्पेंशंस के। फिर आगे बात करते हैं उसके साइड इफ़ेक्ट्स की। तो इसके साइड इफ़ेक्ट के तौर पे आपको एब्डोमिनल पेन हो सकता है, डायरिया हो सकता है, नोजिया हो सकता है, constipation, loss of appetite, gas, headache, dizziness जैसा फील होना, एंड एनजाइटी मतलब कि जो है वो चिंता जो हम कहते हैं, चिंता संबंधित विकार ये कई बार हो सकता है, ड्रॉसीनेस जैसा होना, increase night time urination, runny nose, sore throat.
ओवरडोज के अंदर कि एक्सेसिव यूज़ कर लिया तो सोर थ्रोट हो सकते हैं, कफ एंड वजाइनल ईचिंग और डिस्चार्ज हो सकते हैं कि अगर आप उसको काफ़ी हायर DOSE के अंदर इसको यूज़ कर देते हैं। अब समझते हैं उसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस कि कौन से मेडिकल कंडीशंस के अंदर इसको यूज़ ना करें। तो समझे कि आपको हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है सेफालोस्पोरिन क्लास के किसी भी मेडिकेशन से। तो जब आपको हाइपर सेंसिटिविटी जैसा हो जाता है तो इसको यूज़ करना जो है वो फ़ायदेमंद नहीं है। तो ये खास ध्यान रखिए कि हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है तो उसको तुरंत लेना बंद कर देना है। फिर हाइपर सेंसिटिविटी के अंदर भी जो हम एनाफाइलेक्टिक शॉक कहते हैं कि जैसे कि किसी पर्सन ने सेफेक्सिम खाई थी और सेफेक्सिम खाने से उसको जो है वो इस टाइप के कोई एनाफाइलेक्टिक शॉक हुए थे, हाइपर सेंसिटिव हुई थी। तो हमें पता है कि सेफेक्सिम की तरह सेफपोडोक्सिम भी सेफालोस्पोरिन है और ये भी थर्ड जनरेशन है। तो अगर सेफेक्सिम से ये प्रॉब्लम होता था तो इससे भी होगा, इवन पेनिसिलिन लेने से भी ये हाइपर सेंसिटिविटी थी, तो सेफालोस्पोरिन से 100% होने के चांसेस है। तो ऐसे कंडीशन के अंदर ये मेडिकेशन को नहीं यूज़ करनी चाहिए, जैसे कि CEFPODOXIME should be use with precautions और avoid in a patient with hyper sensitivity to penicillin. कि पेनिसिलिन की हाइपर सेंसिटिविटी थी तो भी उसको यूज़ ना करे, सेफेक्सिम या फिर उसके जैसे कोई भी सेफालोस्पोरिन की हाइपर सेंसिटिविटी तो भी उसको यूज़ नहीं करना, because क्या हो सकता है कि आपकी आंखों के आसपास ऐसा सूजन देखने को मिल सकता है कि जो स्वॉलन आइज के कंडीशन हम कहते हैं, स्वॉलन लिप्स या फिर टंग ऐसा हो सकता है, फास्ट हार्ट रेट हो सकते हैं, एब्डोमिनल पेन, वॉमिटिंग होना स्टार्ट हो जाना, इस तरह से हाइव्स डेवलप हो जाते हैं, रैशेज जैसा डेवलप होता है, विजिंग हो जाता है and difficulty in getting air, मतलब कि आपको ब्रीथिंग करने में डिफिकल्टी होगी, confusion, headache, loss of consciousness, ये सब प्रॉब्लम्स भी क्रिएट होते हैं कि जब आपको ये मेडिकेशन का एलर्जी है तो खास उसको प्रॉपर प्रिकॉशंस के साथ ही यूज़ किए जाते हैं कि अगर आपको पास्ट के अंदर पेनिसिलिन या फिर सेफेक्सिम लेने से कोई ऐसे प्रॉब्लम्स क्रिएट हुए थे। वार्निंग्स देखें तो do not take the, तो अब अच्छे से समझिए उसके वार्निंग्स कि कौन से कंडीशन में यूज़ ना करें। तो सबसे पहले कि आपको एलर्जिक कंडीशन से सेफपोडोक्सिम से, कि जैसे सेफालोस्पोरिन के किसी भी मेडिकेशन से आपको एलर्जी हो जाती है, हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है तो यूज़ ना करें। फिर ये प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन, ये खास आपको ध्यान रखना है। So it is an antibiotic medication, so so don't do the self medication. Self medication इसीलिए नहीं करना चाहिए because समझे कि आपको अचानक से ऐसे एनाफाइलेक्टिक शॉक हो गया, हाइपर सेंसिटिविटी हो गई, तो उसको कैसे ट्रीट करना है वो आपको पता नहीं चलेगा। तो ज़रूरी है कि आपके जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स है उनकी प्रॉपर एक बार एडवाइस लेने के बाद ही ये मेडिकेशन जो है वो स्टार्ट करनी चाहिए। And you can see the red line on its packaging कि रेड लाइन दी हुई है, वो आप देख सकते हैं कि जो prescription base as well as antibiotics के लिए जो वार्निंग्स होती है वो है। दूसरे वार्निंग देखिए तो do not take the CEFPODOXIME PROXETIL if you have a severe stomach pain, कि अगर आपको ऑलरेडी पेट दर्द हो रहा है काफ़ी तो भी उसको लेना जो है वो अक्लमंद नहीं रहेगा। डायरिया है, और ये डायरिया ऐसे कि काफ़ी वाटरी या फिर ब्लडी डायरिया की जो डिसेंट्री जैसी हम कंडीशन कई बार कहते हैं, तो ऐसे कंडीशन में भी ये एंटीबायोटिक को यूज़ ना करें। फिर आपको जॉन्डिस है कि जिसके अंदर yellowing of skin and eyes होता है, कि जिसको हिंदी में हम पीलिया कहते हैं, तो भी आप उसको यूज़ ना करें। पेल और येलो भी स्किन है, डार्क कलर यूरिन आ रहा है आपका, कन्फ्यूज़न है, वीकनेस जैसे बॉडी में है, तो ये मेडिकेशन ना खाए, बिकॉज इससे आपकी कंडीशन और ज़्यादा ख़राब हो सकती है। आपके बॉडी के अंदर सीजर्स मतलब कि कन्वल्जन्स आते हैं, एलर्जिक है, एलर्जी है आपको ये मेडिकेशन की, तो भी उसको यूज़ ना करें। एंड हाइपर सेंसिटिविटी है, तो ये सब अलग अलग कंडीशंस में उसकी रहती है वार्निंग। तो वार्निंग एंड कॉन्ट्रा इंडिकेशंस देखने के बाद ही ये मेडिकेशन को यूज़ करनी चाहिए, बिकॉज ये मेडिकेशंस ऐसे है कि ये कोई नॉर्मल मेडिकेशंस नहीं कि जैसे कोई फीवर की मेडिकेशन होती है, फिर कॉफ एंड कोल्ड के लिए आप कोई नॉर्मल मेडिकेशन खा लेते हैं, एंटीहिस्टामाइंस ले लेते हैं, ऐसा मेडिकेशन नहीं कि ना ही कोई वॉमिटिंग की मेडिकेशन है, चक्कर वगैरह की मेडिकेशन है, तो वो सब हम कई बार नॉर्मल कह सकते हैं कि उनके उतने मेजर साइड इफेक्ट नहीं होते। बट ये जो एंटीबायोटिक्स होते हैं उनकी जो हाइपर सेंसिटिविटी और उसमें भी जो एनाफाइलेटिक शॉक की जो हम बात करते हैं, तो उससे खास आपको ध्यान रखना चाहिए। तो ये था हमारा special lecture about the medicine. Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं STUDY MATERIAL को, ये वाला व्हाट्सएप HELPLINE नंबर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। एक्सेस कर सकते हैं STUDY MATERIAL, TEST SERIES, VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.